हर्यारा विधान सबाचुनाव की शुरुवात हो चुकी है राज्य की सभी 90 सीटों पर एक ही चरण में मतदान हो रहे हैं भारी संख्या में लोग जो है अपने घरों से निकल कर वोट डालने पहुचे हैं लेकिन सवाल उठता है कि आखिर हर्याना की राजनीती में इस वक्त हल चल क्यों तेज है क्या कॉंग्रिस पार्टी जो सत्ता में वापसी के सपने देख रही है क्या दस साल बाद फिर से हर्याना की राजनीती में हर्याना की सत्ता में उसकी वापसी होगी या फिर भारती जन पार्टी है ट्रिक लागाने में कामयाब रहेगी वहीं कुमारी सरेटा का भी बयान सामने आया जिन्होंने सीधे तो पर कहा है कि भारतिय जंता पार्टी के लिए ही नज़र आएगी और किस तरीके से वापसी करती नज़र आईगी और लोग सबाद चुनाओं के क्या उसका प्रभाव विधान सभा चुनाओं में देखने को मिलेगा? क्या हरियाना की राजनीती में, हरियाना की सत्ता में कॉंग्रिस को कामयावी मिलती ही नज़र आएगी? कांग्रिस पार्टी कितनी सीटे जीत कर अपने दम पर सरकार बनाती ही नज़र आएगी? और कई सवाल है जयजए पी को लेकर एने लो को लेकर के आमादमी पार्टी आजात समाज पार्टी और तमाम पार्टिया जो इस वक्त हार्याना वीधान सबाद चुलाओंगा वितान चुलाओं मेनं ताल ठोक रही हैं उनको लेकर सवाल से देखा जाए तो हर्याना की राइनीती में बड़े उलट फिर के आसार जरूर नजर आ रहे हैं और माना जा रहे हैं कि जो सूबे में दस साल से भारती जनता पार्टी की सरकार है उसकी तमाम कम्यों को कहीं न कहीं उजागर करते हुए कोंग्रिस पार्टी वापसी कर सकती ह देखिए सिराज इस चुनाओं में देखा जाए तो पिछले दस सालों पर नजर डालना वेह जरूरी हो जाता है दोजार चोदे में भारती जनता पार्टी ने हरियाना में रामिला शर्मा के प्रदेश अध्यक्स रहते हुए पहली बार पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने म कामियाभी हासिल की लेकिन 2019 के विधानसभा चुनाओं पर ये दिया आप नजर डाले तो वहां मनोहर लाल खटर और अनिल विज को छोड़ कर तमाम दिगज नेता जो कैबिनेट मंत्री थे उनको हार का सामना करना पड़ा और बीजपी यहां 40 सीटों पर सिमट कर रहे गई वो तो दुशन चोटाला उनका समर्थन करने आए वरना सरकार बनाना बीजपी के लिए मुश्किल हो सकता था दूसरी तरफ देखा जाए तो इस चुनाओं में यहां पर ये चुनाओ फसा हुआ है किसी भी पार्टी के लिए यहां सपष्ट बहुमत की गुंजा इस नजर नहीं आ रही है क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी कड़ी मशक्कत करते ही नजराई बीजपी की तरफ से शीर सनेत्रीतु के तमाम दिगज नेताओं ने जान जोक दी लेकिन प्रदेश की जनता किस तरह आपना जो है रुख दिखाए गिये तो आठ तारिक को सपर्ष्ट हो पा है क्योंकि किसान अंदोलन बड़ा मुद्दा था और जाट वोट बैंक हरियाना में 35 फीसदी है 37 सीटों पर प्रभावी है और निना एक भूमिका में भी मौजुद है तो ऐसे में कहीं कोशिश यह की जा रही है कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से कि जो जाट वोट बैंक कि अंदोलन के वक्त पर बीजपी हाई कमान के अंदर सरकार से नाराज हुआ था उसका यहाँ पर पूर जोर यहाँ पर समर्थन ले लिया जाए दूसरी तरफ देखा जाए कुमारी शैल्जा मुझे अच्छी तरीके से याद है 12 सितंबर से लेकर क्यों लगातार 30 सितंबर त पर आना और प्रमुक्ता के साथ ये कह देना कि मेरी जो अंतिम यात्रा होगी वो कॉंग्रेस पार्टी के जंडे में ही निकलेगी यानि कि उन्होंने हाई कमान को कही नगी आश्वस्त किया कि मैं आपके साथ मौजूद हो तो बहुत दलित 18-20% वोट जो है वो भी कही 3 अक्टूबर को राहूल गांदी जब मेहंदरगड में एक जन सभा को संबोधित कर रहे थे उस दोरान कॉंग्रेस पार्टी के पूर प्रदेश सद्यक्स रहे सिरसा से लोकसभा सांसद रहे अशोक तवर उनके भासन की खत्म होने के तुरंत बास स्टेज पर पहुंच ज चुनाओ प्रचार के आखरी दिन और एक घंटे में तमाम तरह के बदलाओ क्या भारती जनता पार्टी को एक बड़ा नुक्सान होगा अशोक तवर के जाने से देखे सिराज डिजिटल दुनिया है आज जो है जिस तरीके से इंटरनेट पर ख़बरे आती है तो हर कोई व काने सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है हमने पूर केबिनेट मंत्री यहां पर रामिला शर्मा के बयान देखा और उसमें उन्होंने साबतोर पर यह कहा कि कुछ लोग दिल्ली में बैठकर हर्याना की राजनिती को समझने का प्रियास कर रहे हैं लेकिन जो यहां ग्राउ से चुनाव लड़ना चाहते थे लेकिन मनोहर लाल खटर के करीबी को करनाल विधान सबस सीट से टिकट दिया गया नायव सिंग सैनी जो कंफ़टेबल नहीं थे लाडवा से चुनाव लड़ने के लिए लेकिन उनको लाडवा ही बेजा गया तो इस चीज पर कहीं ना कहीं महर लगते भी दिखाई भी दे रही है कि मनोहर लाल खटर की जो एक पैट है वहाँ पर बीजपी हाई कमान में वह मजबूत दिखाई दे रही है क्योंकि सूबे में करीब साड़े नो साल तक मुख्यमंत्री रहे हैं और बीजपी का विधायक नहीं जीतेगा और सीधे तो पर जो मनोहर लाल खटर वो कहते हैं इधर आ इधर और तमाम तरह की जो शब्द है उसके प्रियोग करते तो क्या यह बढ़बूलापन भारती जनता पार्टी को नुक्सान पहुंचा सकते हैं मनोहर लाल खटर का ट्रेक रिकोर्ड कुछ ऐसा ही रहा है 2019 के विधानसभा चुनाओं में मैंने देखा कि विखवानी में एक सदस्य थे चंद्रमोहन भार्दवाज और वो उनके साथ रत पर मोजूद थे वहां पर उनको जो है उपहार सो रूप भेट सो रूप फरसा उन्होंने वहां पर दिया उनके हाथ में और उस वक्त यहां पर मनोहर लाल खटर को जब मुकट पहनाने लगे तो चंद्रमो इसके लोग उनसे नाखुश हुए जो यहां पर जो एक एंटी इंकमबेंसी बनकर के आई मनोहर लाल खटर ने चुनाओ से कुछ दिन पहले बयान दिया था कि विनेश फोगाट बजरंग कुनिया जो जंतर मंतर पर ब्रिजभूशन शर्ण सिंग के खिलाब योन सोशन के म मनोहर लाल खटर के खिलाब 9 साल तक एंटी इंकममेंसी बनती वी नजर आई और एक एक्सपरिमेंट के तोर पर यहां पर नायप सिंग सेनी को भीज़पी इसलिए लेकर के आई क्योंकि सेनी वोट बैंक इसके साथ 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 OBC वोट बैंक क्योंकि सेनी समुदाय जो है व दूसरी तरफ देखा जाए तो OBC वोट बैंक में सबसे बड़ी जाती हारियाना में जो है वो यादव है तो इसलिए OBC वोट बैंक को साथनी की कोशिश यहां पर भारती जन्ता पार्टी की तरफ से की गई है और दक्षिन हरियाना 11 सीटे यहां पर आती है OBC वोट बैंक जो है निनायक भूमिका में है तो इन तमाम फैक्टर्स पर कहिना कि सोशल इंजिनियरिंग करने की कोशिश बीज़ेपी की तरफ से की गई है और मनोहर लाल खटर को हटा कर नायब सिंग सैनी को चीफ मिनिस्टर बनाना अंतिम तीन महीने में कहिना कि इस बात के संकेत देत वोटिंग जो है वो पूरी तरीके से शुरुवात हो चुके है लेकिन मेरा महत्मूर सवाल आपसे रहेगा कि जिस तरीके से जुनाला विधान सबसीट है वहां से विनेश फोगाट को मौका दिया है कॉंग्रेस पार्टी ने जहां से कॉंग्रेस पार्टी 15 सालों से जीत ह ठोकना शुरुक कर दिया है भारतिय जंता पार्टी की मुस्कले बढ़ गई है और बिने इस फोगाट तमाम उन मुद्दों को उठाते हुन नसर आई है जो कहीं न कहीं किसी भी पार्टी ने और किसी भी केंडिडेट ने नहीं उठाया उन्होंने महिलाओं का मुद्द ज चुक्राइब कर देखा जनतर मंतर पर कॉंग्रेस पार्टी का एक सपॉट लेकिन अगर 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 देखी एक कि खिलाब बिने इस फोगाट जाती हुन सरती तो तो चुनावी फायदा हर कोई पॉटव करते ही वही फायदा कहीं न कहीं बिने इस सब्सक्राट की मामले मे तीज सब्सक्राइब करें लगतार नेता है और मेरगला सवाल रहेगा मदिस काहिश कर्फिक से भारतीय जनता पार्टी और कॉंवरेस में धुलंवी acceptance सीग dil container है और इसी कड़ी में भारतिय जनता पार्टी के दिगर नेता अनिल विच सीधे दोर पर कहते हैं कि अब मेरी अगली मुलकात जो है वो सीम आवास में होगी तो क्या वो बहगावत क्या संदेश दे रही है क्योंकि देखा जाए तो भारतिय जनता पार्टी के हाला कमान पहले ये फैसला कर चु का लोकसभा चुनाओं के दौरान से ही कही न कहीं अनिल विच की नाराजगी साफ तोर पर यहां पर निकल कर सामने आई है और जिस तरह से वह नायाप सिंग सैनी के खिलाफ और यहां यूं कहें कि भारती जनता पार्टी के खिलाफ बयानबाजी करते वे नदर आये तो उस इतने दिग्गत चेहरे जो कि कई यहां पर मंत्रीपत पर भी हरियाना की राजनीती में रहे हैं और ऐसे में अब अनिल वी जिस तरीके से बगावत करते वे नजर आ रहे हैं तो कहीं न कहीं यहां पर नायाप सिंग सैनी को उनका यह खुला चैलेंज एक तरीके से देखा यहां पर जिस तरीके से बयान दे रहे हैं वो कहीं न कहीं भारती जनता पार्टी को उसका खामियाजा भूगत न पड़ सकता है और ऐसे में जो सियासी भविष्य है भारतिय इंता पार्टी का हरियाना की राजनीती में वो भी कई न कई धुला सकता है और ऐसे में जिस तरीके से अब लगातार लंबे समय से भारतिय इंता पार्टी यह दावे करते वे नजरारती की जीत की हैट्रिक लगेगी और नायाप सिंग सेनी तीसरी बार सुबे के मुख्यमंत्री बनेंगे तो जहां तक मैं समझता हूं कि अनिल्विज इस तरीके से अकर बगावत करते वे नजराएंगे तो वाकिए कॉंग्रेस की तरफ से यहां पर कोई फायदा यहां पर उठाना यहां पर चाहेगा नेता तो वह कहीं न कहीं न कॉंग्रेस का दामन चोड़ कर भारती जंता पार्टी में जाएंगी उसके बाद कुमारी साल्डा ने शत्ती रहने की तो उसके बाद अब अनिल्विज इसस तरीके की चीज़े करते वे नजरा पर मुलाकात होगी तो वाकर यहां पर नायाब सिंग सैनी की मुश्किले बढ़ाते वे नजर आ सकते हैं अजी बिलकुल इस वक्त भारती जनता पार्टी की मुश्किले जो है वो लगतार बढ़ रही है देखा जाए तो जिस तरीके से सीम पत को लेकर सीम चेहरे को लेकर भा ने कहीं लगतार बन रही है अनिल वेज राव इंदर जीत और नायब सिंग सैनी ये तीन प्रमुख चेहरे हैं जो सीम पत का दावा ठोक रहे हैं हलाकि नायब सिंग सैनी के चेहरे पर पहले ही भारती जनता पार्टी मुहर लगा चुकी है लेकिन वहीं देखा जाए कुमारी सेलजा है रडीप सुर्जेवाला है तो वहीं देखा जाए भुपेंदर सिंग हुड़ा भी यहाला कि कॉइब नहीं है लेकिन जननायक जनता पार्टी का जिक्र करना भी काफी ज़्यादा एहम हो जाता है क्यूंकि जिस तरीके से बीते विदान साबा चुनाओं क भारती जनता पार्टी के खिलाफ वोट मांगे लेकिन जरूरत पढ़ने पर जननायक जनता पार्टी दुशन चोटाला जो है सीधे तोर पर भारती जनता पार्टी से हाथ मिला लेते हैं और खुद डिप्टी सीम के कुरसी पर बैठ जाते हैं लेकिन प्रसितिया बदलती ह तालमेल नहीं बैटता जलनायक जंता पार्टी नयों भारत्य जंता पार्टी केसाथ घटबंदन किया और दुशयण चोटाला उप मुक्य े मंतरी बन जाते हैं लेकिन समय बदलता है और लाक ऑज जी करें श्याफेके सत्ठी करते ज़ignon फेके और परजाहिर सी बात है यह तमाम जो प्रिस्तितिया है हमने महाराष्ट में भी देखी जिस तरीके से शिवसेना शरत पवार या फिर हमने देखा कि जिस तरीके से जारखण में चमपई सुरेन और हिमन सुरेन के बीच फूट डालकर बारते जनता पार्टी ने तमाम तरह की हर्याना में हुई हुआ लेकिन अब देखना दिल्चास होगा कि क्या हर्याना की जनता जिस जेज़ेपी को जिस दुचयन चोटाला को बीजेपी के खिलाव वोट किया क्या अब उन्होंने गटबंदन किया तो इसका नुकसान उन्हें जहिलना पड़ेगा अजास समाच प पर भरोसा जता है यह काफी ज्यादा कह सकते हैं कि महत्मूर्ण सवाल है लेकिन अब देखना होगा आठ तारीक को जिस तरीके से पढ़ना माएंगे हर्याना की जनता किस पर भरोसा जताती है लाल के इस रिपोर्ट में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे नेक्शनल पॉलिटिकल बैट के साथ